जय माता दी। आज आप सुनेंगे पूस मास के शुक्ल पक्ष की पुत्रदा एकादशी की कथा। एकादशी के व्रत में कथा का बहुत महत्व होता है। जो भी बहन भाई एकादशी का व्रत करते हैं, उनको कथा जरूर सुननी चाहिए। आप कथा अपने घर के मंदिर के पास बैठकर सुन सकते हैं, मंदिर के सामने आप तुलसा जी के गमले के पास बैठकर सुन सकते हैं। आप सूर्य नारायण भगवान को साक्षी मानकर अपने आंगन या छत पर बैठकर सुन सकते हैं, या फिर आप कहीं भी बैठकर सुन सकते हैं। एक जल का लोटा भरकर रख लीजिए, थोड़ी सी मिश्री अपने पास रख लीजिए और हाथ में जल या आपके पास पुष्प हैं तो पुष्प ले लीजिए। एकादशी के व्रत में कहानी का बहुत महत्व होता है और कथा इस प्रकार है। श्री युधिष्ठिर जी कहने लगे कि हे भगवान, पुष्प माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी का क्या नाम है? व्रत करने की विधि तथा इसका महात्म कृपा करके कहिए। मधुसूदन कहने लगे, इस एकादशी का नाम पुत्रदा एकादशी है। अब आप शांतिपूर्वक इसकी कथा सुनिए। कथा इस प्रकार है। द्वापर युग के आरंभ में महिष्मती नाम का एक नगरी थी, जिसमें महिषजीत नाम का एक राजा राज्य करता था। लेकिन पुत्रहीन होने के कारण राजा को राज्य का सुखदायक नहीं लगता था। उसका मानना था कि जिसके संतान ना हो उसके लिए यह लोक और परलोक दोनों ही दुखदायक होते हैं। पुत्र की प्राप्ति के लिए राजा ने अनेक उपाय किए, परंतु उसको पुत्र की प्राप्ति नहीं हुई। वृद्धावस्था आती देखकर राजा ने प्रजा के प्रतिनिधियों को बुलाया और कहा, हे प्रजाजनों, मेरे खजाने में अन्याय से उपार्जन का किया हुआ धन भी नहीं है। मैंने कभी देवताओं और ब्राह्मणों का धन नहीं छीना है। मैंने कभी दूसरे की धरोहर भी नहीं ली है। प्रजा को पुत्र के समान पाला है। अपराधियों को भी अपने पुत्रों के समान ही दंड दिया है। कभी किसी से घृणा नहीं की, सबको समान माना है। सज्जनों की सदा पूजा करता आया हूँ। इस प्रकार धर्मयुक्त राज्य करते हुए भी मेरे पुत्र नहीं हैं, सो मैं अत्यंत दुख पा रहा हूँ। इसका कारण मुझे समझ नहीं आ रहा। राजा महीजीत की बात सुनकर मंत्री और प्रजा के लोग प्रतिनिधित्व विचारने लगे और सोचा, वन में जाकर ऋषि मुनियों के दर्शन करते हैं, श्रेष्ठ तपस्वी मुनियों से मिलते हैं और फिर उनसे सलाह मशवरा करते हैं। राजा के मंत्री जंगल की तरफ चल दिए। वन में उन्होंने देखा एक श्रेष्ठ तपस्वी मुनि जो अपने आश्रम में बैठे थे और बहुत ही वयोवृद्ध थे, धर्म के ज्ञाता थे, तपस्वी थे और परमात्मा में मन लगाए हुए निराहार रहकर अपने मंत्रों में लगे हुए थे। उनका समस्त शास्त्रों के ज्ञाता लगते थे देखने में। महात्मा लोमेश मुनि उनका नाम था।
उन जिनके कल्प के व्यतीत होने पर एक रोम गिर जाता था। सबने जाकर ऋषि को प्रणाम किया। उन लोगों को देखकर मुनि ने पूछा कि आप लोग किस कारण से आए हैं? निसंदेह मैं आप लोगों का हित करूँगा। मेरा जन्म केवल दूसरों के उपकार के लिए हुआ है, इसमें संदेह मत करो। लोमेश ऋषि के ऐसे वचन सुनकर सब लोग बोले, हे महर्षि, आप हमारी बात को ब्रह्मा जी से भी अधिक समर्थ हैं जानने में। अतः आप हमारे इस संदेह को दूर कीजिए कि महिष्मती पुरी का धर्मात्मा राजा महीजीत प्रजा का पुत्र के समान पालन करता है, फिर भी वह पुत्रहीन है और इस कारण से वह बहुत दुखी रहते हैं। उन लोगों ने आगे कहा, हम लोग उनकी प्रजा हैं, अतः उसके दुख से हम भी दुखी हैं। आपके दर्शन से हमें पूर्ण विश्वास है कि हमारा संकट अवश्य दूर हो जाएगा, क्योंकि महान पुरुषों के दर्शन मात्र से ही अनेक कष्ट दूर हो जाते हैं। अब आप कृपा करके प्रजा के पुत्र होने का उपाय राजा के पुत्र होने का उपाय बताइए। यह बात सुनकर ऋषि ने थोड़ा देर के लिए अपनी आँखें बंद की और राजा के पूर्व जन्म का वृत्तांत जानकर कहने लगे, हे रा, यह राजा पूर्व जन्म में एक निर्धन वैश्य था। निर्धन होने के कारण इसने कई बुरे कर्म किए। यह एक गाँव से दूसरे गाँव व्यापार करने के लिए जाया करते थे। एक समय ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की द्वादशी के दिन मध्याह्न में दोपहर के टाइम में वह जबकि दो दिन से भूखे प्यासे थे, एक जलाशय पर जल पीने गए। उसी स्थान पर एक तत्काल की ब्याई हुई गाय माता जल पी रही थी। राजा ने उस प्यासी गाय को जल पीते हुए हटा दिया और स्वयं जल पीने लगे। इसलिए राजा को यह दुख सहना पड़ रहा है। एकादशी के दिन भूखा रहने की वजह से वह राजा हुए और प्यासी गाय को जल पीते हुए हटाने से के कारण पुत्र वियोग का दुख सहना पड़ रहा है। ऐसा सुनकर सब लोग ऋषि से कहने लगे कि ऋषि शास्त्रों में पापों का प्रायश्चित भी लिखा है, अतः जिस प्रकार राजा का यह पाप नष्ट हो जाए ऐसा कोई उपाय बताइए। लोमेश मुनि कहने लगे कि पूस मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को, जिसे पुत्रदा एकादशी कहते हैं, तुम सब लोग व्रत करो और रात्रि को जागरण करो। इससे राजा का यह पूर्व जन्म का पाप अवश्य नष्ट हो जाएगा, साथ ही राजा को पुत्र की अवश्य प्राप्ति होगी। लोमेश ऋषि के ऐसे वचन सुनकर मंत्रियों सहित सारी प्रजा नगर को वापस लौट आई और जब श्रवण पूस मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी आई तो ऋषि की आज्ञा के अनुसार सबने पुत्रदा एकादशी का व्रत और जागरण किया। इसके पश्चात द्वादशी के दिन जिस इसके पुण्य का फल राजा को दिया गया। उस पुण्य के प्रभाव से ही रानी ने गर्भ धारण किया और प्रसव काल समाप्त होने पर उसने बहुत ही तेजस्वी पुत्र को पैदा किया। इसलिए हे राजन, इस श्रावण शुक्ल एकादशी का नाम पुत्रदा पड़ा। अतः संतान सुख की इच्छा हासिल करने वाले इस व्रत को अवश्य करें। इसके महात्म को सुनने से मनुष्य के सब पाप मुक्त हो जाते हैं और इस लोक में संतान सुख भोग कर परलोक में स्वर्ग को प्राप्त होता है। जो एकादशी का व्रत नहीं करते, अगर कथा सुनते हैं तो कथा सुनने मात्र से उनको बहुत पुण्य की प्राप्ति होती है और उनकी संतान दीर्घायु होती है, निसंतानों को संतान मिलती है।
तो बोलिए श्री हरि विष्णु भगवान की जय। इस प्रकार श्री कृष्ण भगवान ने युधिष्ठिर को, पांडवों को पूस मास की शुक्ल पक्ष की पुत्रदा एकादशी की कथा सुनाई। आप लोगों को कथा अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में श्री राधे राधे श्री हरि विष्णु लिखकर आप भी पुण्य प्राप्त कीजिएगा। टिल then bye bye, जय माता दी, जय श्री कृष्ण, राधे राधे फ्रेंड्स।